फिलहाल भारत में इंपोर्ट होने वाले 87% लाप्टॉप्स चैनल से इंपोर्ट किये जाते हैं और पूरी ज़रूरत का केवल 2% प्रोडक्शन ही भारत में किया जाता है और जिन 2% लाप्टॉपस की मैनुफैक्शरिंग अभी भारत में होती है उन्हें भी किवल assemble ही किया जाता है पर अब ये बदलने वाला है IT hardware की manufacturing के चलते जिस PLI को हाल ही में निकाला गया था उनमें कुल 14 भारती और international companies हो select किया गया है पर इस PLI में selected आज जिस भारती company की बात हम करने वाले हैं वो company ना किवल अपनी research और development के लिए जानी जाती है बलकि इस company का नाम उन organization की list में आता है जो IT hardware manufacturing के लिए self-dependent है पांच state-of-the-art manufacturing units और भारत में को 10 design centers के साथ VVDN भारत की एक ऐसी company है जो 5G technology, data center, networking और Wi-Fi के शेतर में ज्यादा तर manufacturing भारत में ही करती है इसके अलावा VVDN को rack storage server, communication server, tablet और personal computers की manufacturing में भी काफी सालों का experience है और इसी को देखते हुए इस company को भारत में laptops और tablets की manufacturing के लिए PLI में चुना गया है अपनी manufacturing capacity को बढ़ाने के लिए हाल ही में इस company द्वारा नई SMT lines लगाई गई है जहां automated ढंग से PCBs की assembly की जाती है इसके अलावा VVDN ने molding और die casting के लिए भी नई machines का installation अपनी existing factories में किया है जिससे IT hardware के ज्यादा से ज्यादा components को भारत में manufacture किया जा सके अभी clear नहीं है कि VVDN कब से भारत में laptops की manufacturing शुरू करेगी और ये भी अभी कहपाना मुश्किल है कि VVDN अपने ही brand के laptops भारत में launch करेगी या फिर contract manufacturing के अंदरगत बड़े brands के लिए laptops बनाएगी इस PLA की वज़े से आने वाले 4 सालों में 1.61 लाक करोड की कीमत के IT hardware की manufacturing की उमीद की जा रही है और इसकी वज़े से 2517 करोड रुपे का investment आने वाले टाइम में भारत में किया जाएगा फिलाल अभी जितनी भी IT hardware की manufacturing भारत में होती है उसमें केवल 10-15 प्रतिशत तक का ही localization होता है पर इस PLA स्कीम के अंदरगत इस localization को 25-30 प्रतिशत तक बढ़ाया जाएगा और समय के साथ इस localization को 70-30 प्रतिशत तक भी किया जाएगा इस PLA सी जुड़ी हुई सबसे खास बात ये है कि इसमें भारती कंपनीज द्वारा ज्यादा इंटरस दिखाया गया है जहां के वल 4 foreign manufacturers नहीं इसे scheme में participate किया है वहीं 10 भारती कंपनीज इसमें शामिल हुई है पर इन 10 भारती कंपनीज में से VVDN को सबसे strong contender के तौर पे देखा जा रहे है क्योंकि core IT hardware की manufacturing में केवल यही भारती कंपनी है जिसको laptops और personal computers manufacture और assemble करने का काफी तजुर्बा है इस PLI में जहां Dell, Vistron और Foxconn जैसी companies आगे आई है वहीं एक बहुत बड़ी hardware manufacturing company ने अपना नाम आगे नहीं दिया है Samsung ने जितना interest भारत की handset manufacturing PLI में दिखाया था उत्रा ही दूर यह company IT hardware और network equipment की manufacturing PLI से रही देखना ये है कि कितने महीनों बाद हमको laptops और personal computers पे Made in India का tag देखने को मलता है VVDN जैसी भारती companies के लिए comment section में MIA यानी Made in India लिखके अपना support ज़रूर दिखाईएगा और like की बिना मत जाएगा अगर आप इस वीडियो को यहां तक देख चुके हैं धन्यवाद, जैहे